नमस्कार, world of library and information science YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं संतोष कुमार कोरी। हम विगत वीडियोस में लाइब्रेरी के जो कंसेप्ट है उनको हम सॉल्व कर रहे थे। हमने तीन यूनिट जो कि नेट की हैं उनको सॉल्व कर लिया है। चौथी यूनिट जो कि कैटलॉगिंग है उनके हम एक से पचास तक के क्वेश्चन इस वीडियो के माध्यम से आज सॉल्व करेंगे। संभवतः इनमें से क्वेश्चंस हर लाइब्रेरी साइंस के एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अच्छा लग रहा तो शेयर भी कीजिए। सब्सक्राइब करेंगे तो उसके जो भी हमारे नए नए वीडियोज़ जो अपलोड होंगे उसके नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिकली पहुंच जाएंगे। तो हम बात कर रहे हैं यूजीसी नेट की चौथी यूनिट कैटलॉगिंग की। कैटलॉगिंग जो कि लाइब्रेरी का पार्ट हो है, लाइब्रेरी का पार्ट है। लाइब्रेरी में हम टेक्निकल सेक्शन में कैटलॉगिंग को कैटलॉगिंग को करते हैं। जो जब किताब हमारी लाइब्रेरी में आती है, एक्विजिशन सेक्शन के बाद, एक्विजिशन के बाद जो कैटलॉग हमारी लाइब्रेरी में आती है तो उसकी हम कैटलॉगिंग करते हैं। तो कैटलॉगिंग के माध्यम से हमें ये जानकारी प्राप्त होती है कि लाइब्रेरी में किताब वो है या नहीं है, इसकी जानकारी हमें कैटलॉगिंग के माध्यम से ही होती है। चूँकि पहले फिजिकल कैटलॉग चलते थे, वर्तमान समय में जब से कंप्यूटर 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 और इंटरनेट और सॉफ्टवेयर का चलन आ गया है तो ओपैक का ज़माना आ गया है, जिसको हम ऑनलाइन पब्लिक एक्सेस कैटलॉग भी बोलते हैं, जो कि कंप्यूटर पे होता है और यह मार्क फॉर फॉर्मेट को फॉलो करता है। तो हम आज फर्स्ट इसका क्वेश्चन देखते हैं। On the right hand side of the back of the main entry tracing is rendered according to. तो चूंकि जो कैटलॉग कार्ड होता है उसके बैक साइड में, राइट हैंड साइड में ट्रेसिंग सेक्शन की जो एंट्री होती है वो किस क्लासिफिकेशन कोड के अनुसार होती है, तो वह वो है हमारा ट्रिपल सी। ट्रिपल सी जिसको क्लासिफाइड कैट, कैटलॉगिंग कोड भी बोलते हैं, जिसको 1934 में डॉक्टर रंगनाथन के द्वारा बनाया गया था। ट्रिपल सी का फुल फॉर्म है क्लासिफाइड कैटलॉग कोड। तो क्लासिफाइड कैटलॉग कोड के अनुसार जो कैटलॉग कार्ड बनता है उसके बैक में, उसके पीछे राइट हैंड साइड में ट्रेसिंग सेक्शन की एंट्री होती है। चूँकि ए सी सी आर में ट्रेसिंग सेक्शन कार्ड के फ्रंट में ही नीचे साइड होता है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन दो की बात करते हैं। Chapter, chapter one of A C C R two gives bibliographies description covering all materials collected nowadays by librarian expected. जो ए सी सी आर टू के जो चैप्टर वन है उसके अनुसार उसके अनुसार जो हम विभिन्न मटेरियल्स को की Cataloguing करते हैं तो उनमें से इन चार में से किसकी हम Cataloguing नहीं करते हैं, तो इसका राइट आंसर है हमारा D, hologram. Hologram D is a right answer. Next question 3 हम देखते हैं, which area is not used for three dimensional artefact and relia according to A C C R two. तो इनमें से कौन सा जो एरिया है जो यूज्ड फुल नहीं है, तो हम देखते हैं इसका राइट आंसर है मटेरियल स्पेसिफिकेशन एरिया। तो इसका राइट आंसर है हमारा B, B is a right answer. Next question हम 4 की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि according to A C C R two if the place of publication is unknown what would be written. जब हम ए सी सी आर टू के अनुसार Cataloguing की एंट्री करते हैं तो उसमें हमें पब्लिकेशन ज्ञात नहीं होता, जो प्लेस पब्लिकेशन का प्लेस है वो हमें मालूम नहीं होता, तो उसकी जगह पे हम क्या वर्ड इस्तेमाल करते हैं according to A C C R two. तो हम जानते हैं कि उसकी जगह पे हम एस एल का इस्तेमाल करते हैं। इसका राइट आंसर है A, S dot L capital small. Next question 5 की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं according to A C C R two if the name of the publisher is unknown what would be written. जब ए सी सी आर टू के अनुसार हम कैटलॉग कार्ड बनाते हैं और हमें पब्लिशर मालूम नहीं होता कि यह किताब किसने पब्लिश की है, तो उसकी जगह पे हम कौन से वर्ड का इस्तेमाल करते हैं, तो इसका राइट आंसर है B, small S dot N dot. ये इसका इस्तेमाल हम जब हमें पब्लिशर मालूम नहीं होता है तो हम इसका इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 6 की बात करते हैं। 6 question, who are the editor of A C C R two revised edition. जो रिवाइज्ड एडिशन है ए सी सी आर टू का, उसके एडिटर कौन है, तो उसके एडिटर हैं Michel Jorman and Paul W Winkler. तो इसका राइट आंसर है ए, ए सी सी आर टू का रिवाइज्ड एडिशन जो पब्लिश हुआ है उसके editor, right answer A. Next question हम 7 की तरफ आगे बढ़ते हुए देखते हैं, I S S N contain how many digit. I S S N जो कि इंटरनेशनल सीरियल्स नंबर है उसमें कितनी डिजिट्स होती हैं, तो इसमें होती हैं हमारी 8 डिजिट। इसका राइट आंसर है बी। नेक्स्ट क्वेश्चन 8 की तरफ आगे बढ़ते देखते हैं, I S S N contains 8 digit, how many parts are there. जो 8 डिजिट जो I S S N के अंदर होते हैं वो कितने पार्ट्स में होता है, तो वह होता है 2 पार्ट्स में। इसका राइट आंसर है ए।
First part of ISSN content, जो नाइन क्वेश्चन की हम बात कर रहे हैं, जो आईएसएसएन के अंदर दो पार्ट्स होते हैं, तो फर्स्ट पार्ट में कितनी डिजिट होती हैं? तो इसका राइट आंसर है डी, इसमें सात डिजिट होती हैं फर्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन हम दस की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं last part of ISSN content, जो आईएसएसएन का जो सेकंड पार्ट है, जिसको हम लास्ट पार्ट भी बोल रहे हैं, उसमें कितनी, कितने last part of ISSN content कितने डिजिट होती है? तो हमें मालूम है कि हम फर्स्ट पार्ट में सेवन डिजिट हो चुकी हैं, तो हमारे लास्ट पार्ट है जो आईएसएसएन का, उसमें ए, एक डिजिट, इसका ए आंसर सही है। Last part of ISSN represent, जो ग्यारहवें क्वेश्चन में पूछ रहा है कि आईएसएसएन में जो लास्ट पार्ट है वह किसको रिप्रेजेंट करता है, तो इसका राइट आंसर है चेक डिजिट। चेक डिजिट में इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व की बात करते हैं। First part of ISSN represents, जो आईएसएसएन का फर्स्ट पार्ट रिप्रेजेंट होता है वह किसको रिप्रेजेंट करता है? तो वह करता है टाइटल ऑफ द सीरियल, जो सीरियल या पीरियोडिकल्स का जो टाइटल होता है उसको यह रिप्रेजेंट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात कर रहे हैं तेरह की, थर्टीन क्वेश्चन की बात करें तो ISSN is useful for, ISSN useful for किसके लिए? ये ऑल दी अबव, ये सभी के लिए है। न्यूज़पेपर्स को भी आईएसएसएन प्रोवाइड किया जाता है, ईयर ईयर बुक को भी आईएसएसएन प्रोवाइड किया गया है, मैगजीन्स को तो ऑलरेडी प्रोवाइड किया ही जाता है। तो इसका आंसर है D is all the above. Next question fourteen की हम बात करते हैं। Card from catalogue was originate by, जो कार्ड के फॉर्मेट में जो कैटलॉग है उसका ओरिजिन किस कंट्री में हुआ था? तो उसका सही आंसर है फ्रांस, फ्रांस में इसका ओरिजिन हुआ था। तो C is right answer. Next question हम फिफ्टीन की बात करते हैं। C form of catalogue was originated by, जो सी फॉर्मेट में कैटलॉग कार्ड है उसका ओरिजिन किस कंट्री में हुआ था? तो इसका राइट आंसर है Poland. D is a right answer. Sixteen question की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं how many rules are there under the heading choice of name about pseudonym work according to A C C R two. जब ए सी सी आर टू के अंदर कितने रूल्स हैं जो choice of name and about pseudonym work के बारे में बताते हैं, तो इसके अं-, इसके अंतर्गत उन्नीस रूल्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन की बात करते हैं। Which library first introduce the printed catalogue, किस लाइब्रेरी ने सबसे पहले प्रिंटेड फॉर्म में कैटलॉग को इंट्रोड्यूस किया था? तो इसका सही आंसर है British Museum. British Museum library ने सर्वप्रथम कैटलॉग को प्रिंटेड फॉर्म में पब्लिश किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करते हैं एटीन की। According to A C according to A C C R two when relevant information is taken from outside the main source it is written in. जो हमें इंफॉर्मेशन होती है परंतु हम आउटसाइड मेन सोर्स से लेते हैं तो हम इसको किस फॉर्मेट में लिखते हैं, तो उसका राइट आंसर है हमारा स्क्वायर ब्रैकेट। स्क्वायर ब्रैकेट में हम उसको लिखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका डी आंसर सही है। 19 क्वेश्चन की बात करते हैं, for cataloguing of books at National Library India which cataloguing code is follows. जो नेशनल लाइब्रेरी हमारे इंडिया की कलकत्ता में स्थापित है उसमें कौन से Cataloguing कोड को फॉलो किया जाता है कैटलॉग के निर्माण में, तो उसके लिए ए सी सी आर वन का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करते हैं 20, which library organisation is not related with A C C R two. A C C R one के अनुसार इनमें से कौन सी लाइब्रेरी रिलेटेड नहीं है, तो इसका सही आंसर है Indian library association. Next question हम बात करते हैं 21 की। 21 क्वेश्चन में हम देखते हैं N P A C programme is related with, N A P C जो प्रोग्राम है वह किससे रिलेटेड है, तो वह है हमारा कोऑपरेटिंग Cataloguing. कोऑपरेटिंग Cataloguing से मतलब ये होता है कि किसी भी जो हमारा लाइब्रेरीज हैं बहुत सारी, उनने मिलके एक लाइब्रेरी वो Cataloguing की, तो उसी किताब को बार-बार Cataloguing क्यों करें। तो कोऑपरेटिंग Cataloguing में क्या होता है कि जब एक लाइब्रेरी ने वो कैटलॉग बना लिया है तो उसी का डाटा अन्य लाइब्रेरी इस्तेमाल कर लेती हैं, तो यहाँ पे समय भी बचता है और उसको दोबारा एंट्री नहीं करनी होती है, इसीलिए वह कोऑपरेटिव Cataloguing ये कहलाता है। तो ये सेंट्रलाइज Cataloguing में भी हो सकती है कि एक संस्थान ने उसको कर लिया तो अन्य संस्थान उस एंट्री को पोर्ट कर सकता है, इंपोर्ट करेगा और डायरेक्ट अपने कंप्यूटर में वो हमारी एंट्री आ जाएगी। तो हम जानते हैं कि मार्क फॉर्मेट में कोहा में ये फैसिलिटी हमें अवेलेबल है, जो Z three nine point five zero के जो हमारा है उसके माध्यम से हम एंट्री को कहीं से भी किसी भी दूसरी लाइब्रेरी से भी उठा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 22 की बात करते हैं, the purpose of C reference in in a library catalogue to direct user user from a, जो सी का ही इस्तेमाल हम reference in a cat C reference जो हम करते हैं तो क्या है, तो यहाँ पे यहाँ पे हम देखते हैं कि वह है हमारा non standard to standard term, non standard से स्टैंडर्ड टर्म की ओर हम इस सी का इस्तेमाल करते हैं। The purpose of C also, next question 23 की बात करें तो the purpose of C also reference in a library catalogue is to direct to user, direct to user. तो यहाँ पे हम देखते हैं कि इसका सही आंसर है C term to its related term, term to its related term जो कि सी ऑल्सो के लिए प्रेफर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 24 की हम बात करते हैं, what is the author name of canons of short heading. जो कैनन्स ऑफ शॉर्ट हेडिंग जो बनाया है उसके another, another name, sorry, what is the another name of canons of short heading. Short heading को हम अन्य किसी नाम से जानते हैं, तो वह नाम क्या है? तो वह नाम है canons of recall value. Recall value से मतलब जो बार बार आ रहा है उनको हम इस्तेमाल करेंगे। तो कैनन्स ऑफ रिकॉल वैल्यूज मतलब कि हम ऐसे टर्म का इस्तेमाल करेंगे जो बार बार इस्तेमाल होते हैं, तो उनको हम कैनन्स ऑफ रिकॉल वैल्यू कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 25 की बात करते हैं, what is the thickness of catalogue card used in the library. Library में जो कैटलॉग कार्ड होता है उसकी थिकनेस क्या है? तो उसकी थिकनेस है point zero two two five centimetres C M S. तो इसका ए आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम 26 की बात करते हैं, what is the universal standard size of catalogue card. जो हमारे कैटलॉग कार्ड की साइज है वो सेंटीमीटर में कितनी है? तो उसका, अ, जो बारह point five centimetre two into seven point five centimetre is a right answer. C is a right answer of 26। 27 की बात करते हैं, what is universal standard size of catalogue. जो, जो हमारा कैटलॉग कार्ड है वो उसकी स्टैंडर्ड साइज इंच में क्या है? तो इंच में हम देखते हैं कि इसका सही आंसर है फाइव इंटू थ्री इंचेस। तो A is a right answer. Next question हम 28 की बात करते हैं, how many kind of analytical entries are there. तो, अ, कितने प्रकार की एनालिटिकल एंट्रीज होती हैं? तो हम देखते हैं कि तीन प्रकार की एनालिटिकल एंट्रीज होती हैं। तो B is a right answer. 29 question की बात करें, two kind of analytical entries are author analytical और दूसरा है टाइटल एनालिटिकल। तो which is the another, another analytical entry. तो हमने ऊपर के क्वेश्चन में देखा कि थ्री टाइप की एनालिटिकल एंट्री होती है। पहले टाइप की होती है ऑथर एनालिटिकल, दूसरी होती है एनालिटिकल टाइटल और तीसरी होती है हमारी सब्जेक्ट एनालिटिकल। तो इस प्रकार से ये तीन एनालिटिकल एंट्रीज होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करते हैं 30 की। अब जैसे एनालिटिकल एंट्री से मतलब ये होता है कि जब हम कोई सर्च करते हैं तो हम सबसे पहले ऑथर नाम से सर्च करते हैं, टाइटल के नाम से सर्च करते हैं और सब्जेक्ट के नाम से सर्च करते हैं। तो यहाँ एनालिटिकल एंट्री से मतलब कि आपकी सर्च करने की टेक्निक्स क्या है। तो हम मुख्यतः तीन प्रकार से हम सर्च करते हैं कैटलॉग कार्ड में। तो 30 क्वेश्चन की हम बात करते हैं, what is the another name of edit entry. Edit entry का अन्य कोई नाम क्या है? तो हम जानते हैं कि इसको हम सेकेंडरी एंट्री भी बोलते हैं। तो इसका बी आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम 31 की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, who started the cataloguing in source. किसने सर, किसने सर्वप्रथम Cataloguing को सोर्स के रूप में इस्तेमाल किया था? तो लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस जो कि वाशिंगटन डीसी में है, उसने सब सर्वप्रथम Cataloguing कोड को सोर्स के रूप में इस्तेमाल किया था। थर्टी टू क्वेश्चन की बात करते हैं, who started the cataloguing in publication? C I P जिसको हम बोलते हैं। सी आई पी मतलब ये होता है कि जब कोई किताब पब्लिश होती है या पब्लिश हो रही होती है तो उस पब्लिकेशन के पूर्व ही हम उसका कैटलॉग कार्ड बना लेते हैं, जिसको हम सी I P बोलते हैं, Cataloguing इन पब्लिकेशन। तो जो किताब पब्लिकेशन में होती है तो उसकी हम पहले से एंट्री बना लेते हैं, तो उसको सी I P programme भी बोलते हैं, सी I P भी बोलते हैं। तो थर्टी टू क्वेश्चन की हम बात करते हैं तो थर्टी टू में पूछा गया है कि किसने सर्वप्रथम सी I P का उपयोग किया था, तो लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस ने Cataloguing इन पब्लिकेशन का इस्तेमाल सर्वप्रथम किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम थर्टी थ्री की बात करते हैं, how many canons of cataloguing are recognised by doctor S R Ranganathan. Ranganathan ji के द्वारा Cataloguing के कितने कैनन्स को डिफाइन किया गया या रिकॉग्नाइज किया गया है? तो इसका सही आंसर है nine. Nine canons of cataloguing code by doctor S R Ranganathan. तो C is a right answer. Thirty four question की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। Which elephant, which ele-, elephant is another name of, तो वाइट एलिफेंट, जो चौंतीस क्वेश्चन पूछ रहा है कि सफ़ेद हाथी जिसको हम वाइट एलिफेंट किसका अनदर नाम है, तो इसका कैटलॉग कार्ड को हम वाइट एलिफेंट भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फाइव है, name the first catalogue code in the world that was based on the narrative principle of cataloguing. जो नैरेटिव प्रिंसिपल पर बेस्ड है उस कैटलॉग का जो कोड है वो कौन सा है? तो वह कोड है हमारा triple C second edition. Triple C second edition is a right answer for it is related to narrative principle of cataloguing code. Next question thirty six की बात करें, name of editor of the first subject heading for small libraries publication published by H W Wilson corporation New York. जो, जो प्रथम लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट हेडिंग का पब्लिकेशन हुआ था फॉर स्मॉल लाइब्रेरीज के, जिसको पब्लिक, पब्लिकेशन किया था एच डब्ल्यू विल्सन ने, तो उसके एडिटर कौन हैं? तो उसके एडिटर हैं M E Sears. B is a right answer. Next question thirty seven की बात करते हैं, who has describe, who has describe The dictionary catalogue as a as the least simple and most confusing, किसने, किसने डिस्क्राइब किया था कि डिक्शनरी कैटलॉग है वह है least simple and most confusing है? तो इसका सही आंसर है सी, एच ई विलिस ने ये डिस्क्राइब किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम 38 की तरफ आगे बढ़ते हुए देखते हैं। Who is the publisher list of subject heading for small libraries. तो इसके पहले भी हमने क्वेश्चन में ये बात की हुई थी, तो इसका राइट आंसर है S W Wilson. Next question 39 की बात करते हैं। From where the list of subject heading for, for small library edited by M W Sayers was published. ये कहाँ से पब्लिश हुई थी? तो ये पब्लिश हुई थी हमारी न्यूयॉर्क से। B is a right answer. Next question हम बात करते हैं 40 क्वेश्चन की। Work of unknown authorship is known. किसी भी किताब का कोई ऑथर नहीं होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? तो उस जो ऑथर का ऑथरशिप को जो अननोन होता है उसको हम बोलते हैं B is a right answer. Anonymous work, anonymous work जिसका कोई ज्ञाति नहीं है कि किसने ये वर्क किया है। Locus twenty forty one question, locus is a, locus is क्या है? लोकल लोकस, तो लोकस ये है वन टाइप Cataloguing सर्विस, जो कि लोकस को सर्वप्रथम लोकस को सर्व सर्वप्रथम ब्रिटिश म्यूजियम ने उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ सत्तर के दौर में लोकस सर्वप्रथम स्टार्ट किया था, जो Cataloguing सर्विस प्रोवाइड करता है ब्रिटिश म्यूजियम ने, जिसका फुल फॉर्म है local, local cataloguing service, service, local cataloguing service, इसका फुल फॉर्म है लोकस का, जिसका इस्तेमाल ब्रिटिश म्यूजियम ने 1970 के दशक में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करते हैं 42 की। I C C P on sixty, nineteen sixty one was held at, जो आई सी सी पी जिसका फुल फॉर्म है international conference on cataloguing principle, इसका फुल फॉर्म है international catalogue, international conference on cataloguing principle, जो कि 1961 में, अ, जो कॉन्फ्रेंस हुई थी, तो वह, वह कहाँ पे हुई थी? तो इसका सही आंसर है पेरिस, या पेरिस में हुई थी। D is a right answer. 43 question की तरफ आगे बढ़ते हैं। An I S B N consist to how many digit. I S B N में कितनी डिजिट होती हैं? तो यहाँ पे पहले 10 डिजिट होती थी, परंतु अब वर्तमान में 13 डिजिट होने लगी हैं। तो ऑप्शन अगर आपको 13 मिलता है तो आप 13 ही लगाएँगे। अगर पूछा जाए कि पूर्व में कितनी थी तो 10 डिजिट थी, परंतु वर्तमान में 13 डिजिट में I S I S I S B N. हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और देखते हैं maintain the symbol used between title proper and parallel title. Title और पैरेलल टाइटल के बीच किस सिंबल का हम इस्तेमाल करते हैं? तो हम देखते हैं इसका सही आंसर है A. A is a right answer. Equal sign का इस्तेमाल हम यहाँ पे ए सी सी आर टू के अनुसार करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम की बात करते हैं, name of the publisher of A C C R two revised edition. जो ए सी सी आर टू का रिवाइज्ड एडिशन है उसके पब्लिशर कौन है? तो उसके पब्लिशर हैं, उसके पब्लिशर की हम बात करते हैं आर आर ब्रोकर है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और तो हम यहाँ पे देखते हैं कि उसके पब्लिशर हैं Oxford and I B H publishing, इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करते हैं, name of the editor of North American text A C C R. A C C R का जो नॉर्थ अमेरिकन टेक्स्ट है उसके जो एडिटर उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है श्याम्योर लवर टेर्जिकी। नेक्स्ट क्वेश्चन इसका D is a right answer. Next question हम बात करते हैं, name of the editor of British text A C C R. तो इसका सही आंसर है C W Summer Spalding is a A is a right answer. Next question की हम बात करें, how many parts are there are in A C C R revised edition. Revised edition के कितने पार्ट्स हैं? तो हम देखते हैं कि इसका सही आंसर है दो पार्ट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, Sears list of subject heading was published in. जो Sears list of subject heading है वह पब्लिश कब हुई थी, इसका फर्स्ट एडिशन कब प्रकाशित हुआ था? तो इसका सही आंसर है 1923। 1923 में Sears list of subject heading का पब्लिकेशन हुआ था। तो इस प्रकार हमने इस वीडियो में एक से लेके पचास तक के जो क्वेश्चंस को सॉल्व किया है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे 51 से 100 तक के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे।